नमो नारायण मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Makar Rashi वालों का 17 November 2020 का दिन कैसा बीतेगा। आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके घर परिवार के बारे में। दोस्तों, घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने घर परिवार में कोई परिवर्तन, कोई बदलाव करना चाहते हैं तो परिवर्तन करने से पहले अपने घर वालों से आपको वार्तालाप करना होगा, क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके घर परिवार में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ही ज़्यादा बेहतर और शानदार है। आने वाले समय के दौरान आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई परेशानी नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले अगर आपके कामकाज में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो उस परेशानी को आपको ख़त्म करना होगा, क्योंकि आने वाले समय के दौरान इस काम को करने में आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। दोस्तों, आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने कामकाज में, अपने कार्य क्षेत्र में नए विचारों को आजमाना चाहते हैं तो इस काम को करने के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ही ज़्यादा बेहतर और शानदार है। दोस्तों, आने वाले समय के दौरान आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार है। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है।
मित्रों, आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है पारदर्शी और गुलाबी। आज आपके लिए भाग्यशाली अंक है वन यानी कि एक। दोस्तों, आज अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको स्नान ध्यान करने के बाद हनुमान जी की पूजा करनी होगी, बजरंग बली की पूजा करनी होगी, आपका समय शानदार हो जाएगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।